हेलो फ्रेंड्स मैं सुस्मा कोहार वेलकम टू माई चैनल नीटिंग लेसन फ्रेंड्स आज मैं आपको न्यू बोरन बेबी से लेकर एक डेड़ साल तक के बच्चे का कारडिगन बनाना सिखाऊंगी कि छोटे बच्चों के लिए हम जैकेट या कारडिगन किस तरीके से बना सकते हैं फ्रेंड्स आपको ये पार्ट आपको बनाना बताऊंगी कि किस तरह से हम ये तयार कर सकते हैं तो यहां पर ध्यान दीजिएगा बच्चे का कारडिगन बनाने के लिए सबसे पहले हम अपने बैक पार्ट के फंदे डालेंगे बच्चे की हैल्थ है पाइने के बच्चे को याएगा, साल के बच्चे को नहीं आएगा, इसलिए अगर साल तक के बच्चे का तियार करना है तो इसमें पांच फंदे और एक्ष्टा रख लीजिएगा, अगर बच्चे की हेल्थ नोर्मल है तो ये 60 फंदे में ही अराम से आजाएगा, उसके इस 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 decided इसमें नीचे माइं सब्सक्राइब टों रहाए है सब्सक्ते हैं डीजयम्स आफे सैंने के दैने शेलियो पतने है। आप अपना कोई भी पैटर्न जो आपने सिंगल कलर या डबल कलर में बनाना है अपनी मर्जी से आप उसमें एड़ कर सकती है इस पैटरन की वीडियो मैंने अपलोड कर रखी अपने चैनल पर ये आप वहाँ से सीख सकती है उपर वाला जो पैटरन है इसकी वीडियो अभी मैंने अपलोड नहीं की है ये मैं बाद में करूँगी आज सिरफ आपको कार्डिगन बनाना ही सिखाऊंगे ये बनाने के बाद आपको इसकी लेंथ रखनी है देखिए टोटल इसकी जो लेंथ मैंने बनाई है फ्रेंड्स 13 इंच तयार की है इसमें से मैंने देखिए 9 इंच मुड़े की कटाई करने तक बनाई है यहां मुड़े की जो कटाई होती है तीन और एक से हमने छोटे बच्चों के कटाई करनी होती है न्यूबोरन बेबी से लेकर लगभग डेड़ साल तक के बच्चों की हम तीन और एक की कटाई करते हैं बहुत अच्छी कटाई हो जाती है इतनी ही बहुत होती है उसके बाद देखिए 9 इंच तो हमारा ये हो गया है और 4 इंच हमारी ये मुड़े की कटाई होने के बाद उपर की लैन्थ हो गई है इस तरह से आप अपने विचे का पला तयार करके बच्चे का उसे एक सलाई में सारे फंदे छोड़ दीजिएगा क्योंकि इसमें बैक पार्ट में गले की घटाई नहीं होती है बच्चों के इस तरह के कार्डिगन या जैकेट में फिर हम इसका आगे के पार्ट बनाएंगे दो पार्ट बनेंगे आगे के दोनों कैसे बनेंगे देखिए एक पार्ट मैंने बनाया हुआ है एक पार्ट में आपको बटन पटी सेट करके दिखाऊंगे, गले के घटाई करके दिखाऊंगे, एक पार्ट बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, जैसे कि हमारे पीछे 60 फंदे डले हुए है, आपने आगे वाले में क्या करना है, 6 फंदे से तो हम इसकी बट इतना पार्ट हम बनाएंगे, जितना हमने ये बनाया हुआ है, उसके बाद जो हम अपना second color लगाएंगे या कोई pattern सेट करेंगे, तब हमने ये 6 फंदे अलग करने होते हैं, ये हमने एक बार ये बटन लगेंगे, जिस पट्टी पे ये तो हमने ऐसे सीधी बना ले, दूसर गटाई भी हमने करने है, घटाई ये मैं आपको करके दिखाऊंगे कैसे की हुई है, घटाई करने के बाद हम अपने पल्ले को जोड़ेंगे, वो भी आपको जोड़ के दिखाऊंगे, अब आज ये friends इसकी जो है, ये second बाला पार्ट बनाएंगे हम, तो ये इसके लिए भ अब कैसे करना है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखे यहाँ पर तो हमने सिरफ बटन लगाना है, अब second बाला जो बनेगा, उसमें हमने बटन होल बनाना है, तो बटन होल बनाने के लिए आप पहले अपनी जो है, तीन या चार सलाई बना लीजिए, इस तरह से जैसे म ने यह बनाई हुई है, मेरी यह चोथी सलाई है, तो चोथी सलाई में अब हम यहाँ पर बटन होल बनाएंगे, यह अपने जो मेरे 27 फंदे मैंने अभी लेने हैं, छे फंदे बटन पटी के छोड़ने हैं, तो यह 27 फंदे पहले उल्टे बना लेती हूँ, यह हमारे 27 जो है इधर हमारी बटन पट्टी बनी है एक बार हम इधर से बुनते हुए आएंगे तो इधर हमारी बटन पट्टी बनी हुई है आप इसमें बटन होल बनाना है चार सलाई बनाने के बाद पहला बटन होल बनाना है क्यासे बनाना है देखिए छे पंदे में से एक और ये द दो फंदे पहले आप अपने उल्टे बना लेना और इस तरह से इसके उपर धागा लपेट देना अगर आप छोटे बटन लगा रही है तो फ्रेंट धागा एक बार लपेटना अगर बड़े बटन लगाने हो तो आपको धागा दो बार लपेटना मैं इसमें छोटे बटन ल एक दो तीन और ये चार देखिए चार फंदे बनने के बाद ये जो हमारी जाली है इसको हम इस बार ऐसे ही बन लेंगे इस तरह से बनाने के बाद अगली सलाई में हम यहां इस जाली के साथ वाले फंदे का दो का एक करेंगे तो हमारा ये बटन होल बहुत ही अच्छा क्योंकि जो हमारा पहला बटन होल होता देखिए इस पट्टी में इसके बीचो बीच बनता है यहां पर इस इससे में तो यह हमारा बटन होल बन गया है अब हमने इसका फंदा नेक्स्ट लाई में जब हम बुनते हुए आएंगे सीधी साइड से जो जाली से फंदा बढ़ा ह उसको हम कम कर देंगे तो यह फंदे उल्टे बना लीजिए अब आज यह इसकी सीधी साइड सीधी साइड पर देखिए इसी तरह से करना है यह जितने हमारे फंदे हैं इनको हम उल्टा बुनते हुए जाएंगे यह हमारी जो जाली से हमने फंदा बढ़ाया था यहां तक तक देखे फ्रेंट्स यहां तक हमारे फंदे उल्टे बन गई हैं यह जो हमने फंदा लपेट करके जाली बनाई थी एक फंदा हमारा बढ़ा हुआ है अब हम क्या करेंगे इस बढ़े हुए फंदे को अगले फंदे के साथ ले करके हम दो का एक बना देंगे फंदे हमारे व बटन होल हमारा बन गया है अब इस पटी को जो हमने ये बॉडर पटी हम तियार करें है सेम इतनी ही बनानी है जितनी हमारी ये बनी हुई है देखे फ्रेंड्स ये वाली जो हमारी बॉडर पटी है सेम इतनी बन चुकी है जितनी हमारी पीछे वाले पल्ले की और आगे वाले की एक की बनी हुई है पहला बटन होल हमारा बन गया है अब हमने इसमें बटन खट्टी के लग चलाने है और अपने पैटरन के लग चलाने है जब हम इसमें डबल कलर की उन लगाएंगे तो वो किस तरह से लगेगी दोनों आगे के पले में यहांपर एक बार आप थ्यान दीजिएगा जब आप एक साइड का पल्ला बनाओगे तो फ्रेंट्स हमारी एक बार तो उन हमारी इस साइड से हमने धागा इसमें जोइंट करना है लेकिन जब हम सैकेंड कलर देखिए इस तरह से करेंगे यह हमारा सीधा हिस्सा है अब उल्टा हिस्सा बनाने के बाद अब हम अपना यहां पर सैकेंड कलर लगाएंगे सैकेंड कलर लगाने के लिए देखिए क्या करेंगे इस तरह से नीचे से इस फंदे में स्लाइड डालेंगे और अपना सैकेंड कलर लेंगे इस तरीके से और यहां हम इसे बान देंगे क्योंकि यह पक्का यह हमारा हो गया है आप देखिए यह 6 फंदे हमारे बटन पट्टी के हैं दो चार और दो छे अब क्या करना है देखिए हमने इस तरह से करेंगे इस वाली उन को लेकर आएंगे और यह जो हमारी ब्लू है इस से आगे के फंदे हम उल्टे बुनते हुए यह सलाई अब हम कम् करेंगे और यह हमारे आगे के फंदे पहले हम ब्लू कलर से बना लेते हैं और अपने पैटरन को इसमें सेट करेंगे देखिए आपको एक बार फिर से मैंने जो पैटरन बनाया फिर से बता देती हूं दो फंदे सीधे बनाने है धागा आगे करके और तीर फंदे सीधे बन हुआ है यह जो तीसरा फंदा है यह हमने इस तरह से लेना है अपनी इस लाई में इसको थोड़ा हम लूज करेंगे क्योंकि टाइट हो जाता है यह और इन दो फंदों के ऊपर से इसको पलट देना है फिर से धागा आगे करना है और तीन फंदे सीधे बनाते हुए यह पैट से बनाते हैं तो इस तरह से एक होल सा आपको नजर आएगा अब आपने क्या करना है इस ब्लू कलर के धागे को पहले आगे ले लेना है और यह जो आपका से खीच के आगे ले आना आप देखिए एक यहां पर एक कांटा सा लग जाता है जिससे यहां का यह होल बंद हो जा एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये छे, ये छे फंदे बनाने के बाद देखिए, अब फिर से ऐसे ही लग रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, पहले आगे इस धागे को ले लेंगे, इस तरह से, इस तरह से आगे पकड़ने के बाद इसको देखिए, इस तरह से आगे ले बटन होल नहीं बनेगा, अब हम जो है इस में अपना जो अगर आपका इसी कलर से आपने बनाना है सेकेंड कलर से आपके डिजाइन के अनुसार तो इस से बना लीजेगा, अगर जैसे अब मैंने तो ये दो दो सलाई का पैटर्न बनाया हुआ इस में, तो ऐसे काटा लगा कर कि अपने इस क्रीम कलर से मैं इस तरह से बनाते हुए जाऊंगी अपनी उल्टी सलाई अब फ्रेंड्स मैं आपको जो है ये आपको बता देती हूँ सैकिंड इसमें बटन होल कहां पर बनेगा ये तो हम बात में बताएंगे आपको यहां पर आईएगा अब ये बटन पटी इसी तरह से बनाते हुए हम ये पैटन मैं इतना बनाऊंगी इतना बनाने के बाद एक बटन होल यहां बनेगा इसके लिए आप चार या पांच जितने भी आपने बटन लगाने हो आप इस तरह से कोई भी आप में निशान लगा दीजिएगा, मैंने इसमें ये जो वेश्ट बिंदी होती हैं, वो चिपकाई होई हैं, आप इस तरह से लगा के छोड़ सकती हैं, इससे हमारा फाइदा होता है, जब हम बटन होल बनाते हैं, तो हमारे एक्वल बनते हैं, ये जग है, जो हम छोड़ते हैं बीच में, ये कम और ज़्यादा नहीं होती, बराबर बराबर हमारी छोड़ जाती है, तो अब एक बार मैं इतना इसको बना लेती हैं, इस पार्ट को साथ है, ये बटन होल मैं आपको बना करके दिखाऊंगी, इससे यहां तक पूरा कर लेती देखिए फ्रेंड्स, एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ, जब हम ये डबल कलर से बना रहे होते हैं, तो देखिए इस तरह से हमारी बिल्कुल एकदम सपाई से बनना चाहिए, यहां पर होल नहीं बनना चाहिए, तो इस धागे को हमने कैसे करना चाहिए, क्योंक पांच और ये छे, देखिए छे फंदे हमने उल्टे बना लिये हैं बटन पटी के, अब कैसे करना है, यहां पर देखिएगा, इस धागे को हम इस तरह से आगे कर लेंगे, और हमने अपना ब्लू कलर से बनाना है, इसको अगर हम यहीं छोड़ के ब्लू से बनाने लग जा आप इसी तरह से आपने जब भी अपना सेकिन कलर लगाओ, तो पटी वाले जो हमारा ये धागा है, इसको आगे ले आना है, और फिर इसको बनाना है, तो यहां होल नहीं बनेगा, देखे फ्रेंट्स, यहां तक का हमारा ये पैटरन पूरा हो गया है, अब हम इसमें अपन सीधी बना लेते हैं, सैकिन पैटरन अपना अगली बार करेंगे, तो यहां हमने बटन होल बनाना है, यह बटन होल आपको एक बार फिर से बना कर बताती हूं, बटन होल दो तरीके से बनाया जाता है, यहां पर आपको दोनों तरह से बताऊंगे, देखे सबसे पहले तो आ फंदे से बटन पटी बना रहे हैं तो हमने चार फंदे इधर रखने हैं और दो फंदे इधर रखके बटन पटी बनाएंगे इससे हमारा जो है क्या फाइदा होगा जब हम बटन बंद करेंगे तो यहां फिटिंग में बंद होएगा जैसे की बटन एक तरफ से खिचेंगे नहीं इसलिए आप दो फंदे पल्ले की तरफ बना करके फिर आप बटन होल बनाना एक बटन होल बनाने का तरीका तो फ्रेंड्स यह है कि हम इस तरह से एक बार लपेट करके छोटे बटन के लिए और आगे बुनते वे चले जाएंगे एक यही होता है कि हम इसी बार में लप बटन होल किस तरीके से बनाना है अगर आप बड़े बटन होल बना रही है तो आपको यह दो बार लपेटना होगा यहां पर जैसे मैं यहां एक बार लपेट रही हूं तो आप इस तरह से दो बार लपेट लेना तो बड़ा बटन होल बन जाएगा तो यह छोटे बच्चे का तो एक बार यह लपेट लिया है आगे के चार फंदे उल्टे दो और ये देखिए हमारा ये तीसरा फंदा है और ये चोथा अब हमारी उल्टी सिलाई है तो हमने अपना जो है सैकेंड डिजैन भी इसमें सेट करना है और ये सिलाई पूरी उल्टी बनाने है एक बात का ध्य ये हमारे पैटरन को सैट करते हमारा इतना बन चुका है ये बटन पट्टी वाला है इस पर आप एक बार फिर से ध्यान दीजेगा धगा आगे कीजेगा और देखिए एक और ये दो फंदे उल्टे बनाने के बाद ये जो हमारा जाली से बड़ा हुआ फंदा है इसे इस तरह से लेंगे और अगले वाले फंदे के साथ दो का एक बना देंगे इस तरह से हमारे दो बटन होल बन गए हैं दो और हमने बनाने देखिए फ्रेंट्स ये हमारा नॉर्मल साइज का बटन होल बन गया इस तरह से फ्रेंट्स अपने से डिजैन को सैट करते हुए इसकी तो फ्रेंट्स पहले इसकी हम लंबाई बना लेते हैं फिर इसकी मुड़े की कटाई और गले की घटाई करें देखें अब कैसे करना है यह हमारी इसकी लेंद पूरी हो चुकी है नो इंच हमारा यह बन गया है अभी चार इंच बनना और बाकी है एक दो और यह तीन तीन उड़े की कटाई हमने इसकी तीन और एक की की है देखें इस तरह से दो का एक करेंगे फंदे को वापस इसी में डालेंगे फिर दो का एक करेंगे इस फंदे को वापस इसी सिलाई में डालेंगे और फिर से हम दो का एक करेंगे और देखें इस तरह से हमारे तीन फंदे य यहां बनाकर लाएंगे और एक फंदे का यहां पर फिर से Bind Off करेंगे दीखेंए अपर प्रेंडे हम इस से चीज आपद करेंगे तो पहले हमने तीन गटाएं अब हम एक घटाएंगे उसके बाद हम अपनी सलाई अपने डिजायन के हिसाब से जैसे हमारे फंदे बने होंगे हम उसी तरह से इसको बनाते हुए कंप्लीट करेंगे सीधी सलाई को और इसके बाद हम फ्रेंड्स दो या तीन सलाई और बनाएंगे वो मैं आपको अभी बता देती ह क्योंकि इसमें लगभग कितनी सलाई आपने बनानी है एक तो देखिए आप यहां द्यान दीजिएगा जो हम बच्चे के यह गले की घटाई करते हैं अगर हम इस तरह से घटाया हुआ देखेंगे तो बहुत ज़्यादा होता है लेकिन हम अगर इधर से करेंगे तो फ्रे मुड़े की घटाई कैसे करनी वो करके दिखाऊंगी पहले हमने की मुड़े की घटाई समित यहां धाई इंच मैं इसको बना लेती हूँ फिर आपको यह घटाना बताऊंगी देखे फ्रेंड्स अब यहां ध्यान दीजिए यह हमारा तीसरा बटन होल अब हमने चोथा गले की घटाई होती है उससे थोड़ा नीचे बटन होल बनाना होता यह देखिए जब आपका यह इतना रह जाए बनना यहां से नापेंगे इतना तब आप यहां बटन होल बनाएंगे तो वो बनके जहां हमारी बिंदी लगी हुई है ठीक इस जगे पर आ जाएगा अगर हम यहां पर इसे नापेंगे तो देखिए 2,4,1,6, 6 सलाई हमारी बननी बाकी रह गएंगे अब हम बटन होल बनाएंगे जहां से हमारे गले की घटाई हुए है तो अब बटन होल हम अपना उसी तरीके से बनाएंगे जैसे हमने पहले बनाया है अगर आप इस साइड से और ये चार अब क्या करेंगे देखिए इस तरह से धागा लपेट देंगे और ये धागा हमने थोड़ा धीलाई लपेटना होता है ताइट नहीं लपेटना होता अब आगे के दो फंदे भी हम उल्टे बना लेंगे ये दो तरह से जैसे मैंने बताया ये धागा लपेट के आगे वाले दो फंदे का एक भी कर सकते हैं और इसको next लाई में बुन करके इस सलाई में फिर से दो काई कर सकते हैं ये आपकी मर्जी लेकिन जो हमने जाली से फंदा बढ़ाया ये हम तीसरी सलाई में मैं कम करती हूं आप चाहो तो इसी में ये जाली से बढ़ा है तो आगे वाले दो एक कर दीजिएगा और अब अपने फंदे बना लीजिएगा आगे के सारे जितने हैं गले की घटाई भी बताऊंगे देखे फ्रेंड्स इस तरह से नाप के देख लीजिएगा आप मुड़े से मुड़ा मिला कर और ये जो पट्टी हमारी इससे मिला कर हमारी लैंद पूरी हो गई है अब हम गले की घटाई करेंगे यहां पर आप द्यान दीजिए कि कैसे करना है देखिए ये जो बटन के पट से आपने बंद करना है ताकि यहां से हमारा जादा इसमें सिकड़ा हुआ ना बने इस तरह से आप दो का एक करते जाएगा और इसे वापसी सी सलाई में डालके फिर से देखिए ऐसे करेंगे दो का एक किया ये फंदा वापसी सी सलाई में फिर से दो का एक किया अब ये द योकि 6 ये और एक अगला हमने 7 फंदे बाइंड ओप किये हैं, बाकी के फंदे जैसे हैं, हमारे अपने डिजयन के हिसाब से वैसे ही बना लेंगे. अब देखिए, जो उनसे सलाई में हमने फंदे कम किये थे, उसके बाद हमारी ये सीधी सिलाई आई है तो सीधी सिलाई हम अपनी सीधी बना करके complete करेंगे जैसा आपने design बनाया हो उसी design को आपने बुनते हुए जाना है जैसे भी आपने इसके अंदर pattern डाला होगा उसी हिसाब से आप अपनी ये सीधी सिलाई complete कर लेना उसके बाद फिर हम यहाँ देखिए फ्रेंड से अगर आपके फंदे इस पार्ट में जादा हूँ जैसे आपने दूसरी साइड से घटाई होंगे उसी तरह से हमने इसमें घटाने है अब मैं आपको इसमें एक मैन बात होती है ये बच्चों का गला घटाने की इसमें मैंने यहाँ पर 15 फंदे रखे हुए है तो मैं यहाँ पर 15 फंदे रखूँगे और जो है हर तीसरी सलाई में एक एक फंदा वैसे कम करना होता है लेकिन हमारे फंदे यहाँ जादा हो तो फ्रेंड्स हम इस तरह से देखिए दो फंदे का एक करेंगे इस तरह से भी हम इसे बाइंड ओफ कर सकते हैं दो का एक किया वापस डाला और दो का एक किया इस तरह से हम दो दो फंदे करते हुए भी हम अपने इसकी राउंड बना सकते हैं या आपने इसी तरह से करना है अगर आपके फंदे कम हो तो आप तीसरी सलाई पर एक फंदा कम कर दीजिएगा और जादा हो तो दो अब हमने तीसरी बात पर गलेम की घटाई करनी है फंदे कम करने है तो अब हम फिर से क्या करेंगे दो फंदे यहाँ पर कम करेंगे देखिए दो का एक किया फंदे को वापस लाई में डाला और दो का एक करके अब बाकी की सिलाई हम अपने पैटरन के हिसाब से पूरी कर लेंगे और एक सिलाई सीधी बना लेगे अब देखिए friends अब हम यहाँ पर चोथी बार फिर से फंदे कम करेंगे तो आब देखिए 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 और 18 अभी मेरे फंदे बचे हुए हैं तीन फंदे मैंने कम करने हैं तो इस बार जो हमें यहाँ पर friends एक फंदा कम करूंगी क्योंकि अभी मेरा थोड़ा बनना बा अब देखिए friends इस तरह से हमारी कटाई होनी शुरू हो गई है और हमारी length भी पूरी होने वाली है दो या चार सलाई बननी बाकी रह गई हैं अब हमने भी दो फंदे पाइंट ओफ करने रह रहे हैं इस बार हम एक फंदा यहाँ पर कम करेंगे और अपनी सलाई को complete करेंगे उल्टी को और फिर एक सलाई हमारी सीधी साइड वाली होगी तो सीधी साइड वाली को भी हम अप पहली बार एक फंदा फिर कम करेंगे यह पलाब हमारा बनके रैडी हो गया है अब हम क्या करेंगे इस कंधे से इस कंधे को जोड़ेंगे इस तरह से जैसे कि हमने यह वाला जोड़ा हुआ है इस तरह से इस तरह से जोड़ने के लिए हम क्या करेंगे जैसे कि हमने इसको यहाँ जोड़ना है और यह वाले जो फंदे है या तो आप इनको यहाँ से बाइंड ओफ करते हुए जाएगा यहाँ पर एक धागा जोइंट कर लिए और पहले इन फंदे को bind off करते हुए जाएगा और फिर यहां जोड़ दीजेगा या फिर आप ऐसा कर लिजेगा अगर आपके इधर ये फंदे हैं और नौट इसकी भी इधर आ गई है और इस सलाई की भी इधर आ गई तो हम क्या करेंगे पहले इस सलाई के जो फंदे हैं हमा अब ध्यान से देखेगा मैं कैसे कर रही हूँ इनको हम उतार लेंगे यह ऐसे कर लिजेगा इनको अब देखें हमें बहुत आसानी हो जाएगी इनको ऐसे लेने में अब हम इनको जोड़ेंगे इसी सलाई में क्योंकि इसमें हमने अपने ये वाले फंदे उतार लिये हैं तो अब इनको ले लेंगे, हम देखिए, एक फंदा इसमें से लेंगे, और एक इसमें से, एक इसमें से, आपने ये ध्यान रखना है, friends, कि जो आपका धागा इस साइड है, इस साइड है, मेरे दोनों तरफ हैं, तो इसलिए मैंने इस सलाई में ले लिया है, नहीं तो एक बि इसका, एक इसका, इससे हमें एक कंदे जोड़ने में बहुत आसानी होती है, कोई फंदा हमारा बीच में छूटता नहीं है, एक खंदा उस सलाई का, और एक इस सलाई का लेते हुए, पहले इनको एक सलाई में कर लेंगे, सारे फंदे को, ये देखिए, फूहोती आसान हो सबसे पहले तो आप दो फंदे का एक कीजिएगा इसे वापस इस सलाई बे डाल लीजिएगा अब आगे आपने तीन फंदे का एक करना है तीन का एक करेंगे इसे वापस डाल लेंगे और आगे वाले दो लेते हुए देखें ये सारे फंदे आपने इस तरह से इनको बंद कर यहां तक बंद करना है जब आपके यह वाले फंदे स्टार्ट होते हैं जो हमने जोड़े हुए एक इसका एक उसका वही वाले फंदे आपने बाइंड ओफ करने हैं देखे फ्रेंड्स यह हमारे कंधे जुड़ चुके हैं अब हमारा एक धागा यह है और एक यह है मेरा तो यहां पर यह चोटा रह गया है, तो मैं यहां पर इसकी एक नोट लगा लूँगी, अगर आपका बड़ा हो तो आप दोनों में से एक को काट देना, और एक थाग्ये से यह वाले सारे फंदे बाइंड ओफ करोगे, तो इन्हें आपने ताइट हाथ से नहीं करना है, क्योंकि जब हम यहां से फंदे उठाएंगे तो हमारे गले की से बहुत अच्छी आनी चाहिए अगर आपने खीच के यहां पर टाइट हाथ से बंद किया तो यहां से सारी लुक खराब हो जाएगी इस लिए इस तरह से इस धागे को थोड़ा लंबा कीजिएगा और फिर इस सलाई में डालेगा फिर इस तरह से दो का एक जब करोगे तो इसे लंबा रखेगा और फिर आगे से दो का एक करना तो यह हमारा डिला डिला बंद हो जाएगा यह सारे फंदे बाइंड ओफ होने के बाद इस तरह से आप यहां पर नोट लगाएंगे और इस वाले उनको आप यहां से बिल्कुल ही कट कर देंगे क्योंकि अब इसकी यहां पर हमें जरूरत नहीं है इस तरह से देखिए हमारी जो है गले की घटाई हो चुकी है फ्रेंड हम इस साइड से उल्टी साइड से फंदे उठाना शुरू करेंगे जो हमारे फंदे उठाने वाली चैन है वो सीधी साइड जाएगी लेकिन हमने इसको बिल्कुल गोल गला बनाना है तो हम इस हिस्से से फंदे उठाना शुरू करेंगे सीधी साइड से और इस तरह से उठ 25 या 26 इधर 30 से 32 या 35 फंदे तक हम पीछे उठाएंगे अगर न्यूबोरन बेबी से लेकर 5 महिने तक बच्चे का साइज है तो 20 से 21 फंदे हम यहां उठाएंगे और 28 से 30 फंदे के आसपास हम पीछे फंदे उठाएंगे और हम इसका गोल या कॉलर दोनों में एक समान फंद 30 फंदे रखने है और पीछे वाले में 35 से 36 फंदे रखने पर्यापने आप इसकी राउंड बनानी है तो पहले मैं इसके गला गोल बनाओंगी तो यहां से लेकर यहां तक के फंदे उठा लेती हूँ मैं इसमें यहां पर 24 पच्चिस के आसपास फंदे इधर रखूँगी और जो है 30 या 32 फंदे मैं इसके पिछे रखोंगी देखे फ्रैंट्स इसके हमने राउंड में फंदे उठा लिये हैं फंदे हमने यहाँ पर यह हमारा जो आगे वाला एक पार्ट है 25 फंदे हमने इसके इसमें उठाए हैं 32 फंदे यानि 32 फंदे बीच के आपको भी अपनी ऐसे ही बनानी है अगर आप राउंड नैक में फंदे उठा रही हैं तो हम सीधी साइड से फंदे उठाना शुरू करेंगे तो हमारी फर्स्ट लाई जो है उल्टी साइड से बनेगी और पहली इस लाई हमने उल्टी बना करके कंप्लीट करने लेकिन अगर आप इसमें कॉलर नैक बनाना चाहेंगी तो आपको जब फंदे उल्टी साइड से उठाना शुरू करेंगे तो हमारी ये जो फंदे उठाने वाली लाईन है ये हमारी सीधी साइड आ जाएगी और हमारी जो है फर्स्ट लाई सीधी साइड से उल्टी बनेगी आप अपना इसी तरह से जोन सा भी गला बनाना चाहो वो आप देख लेना इसमें मैं गोल बना रही हूं तो आपको गोल के हिसाब से बताऊंगी पहली सलाई हमने उल्टी बना करके कंप्लेट कर ली है अब आगी है इसकी सीधी साइड और दूसरी सलाई इसमें हमने शोर्ट रोज करनी है शोर्ट रोज करने के लिए आप एक बार ध्यान दीजेगा कैसे होएगी यहाँ पर 25 फंदे इस पार्ट के हैं 32 इसके है और 25 इसके है हम अपने एक मारक बनाएंगे और यहाँ से 20 फंदे बनाने के बाद हम यहाँ पर एक मारक लगा देंगे उसके बाद सारी सलाई हम यहाँ से उल्टी बुनते बुनते यहां हमारे 20 फंदे रहने तक पूरे फुसलाई उल्टी बना करके कम्प्लीट करेंगे यह देखे फ्रेंड्स एक, दो, तीम, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्निस, और यह 20 20 फंदे बनाने के बाद, एक अपना, या तो कोई सेटी पिन का, या किसी भी चीज का, या इस तरह से, बूल का, आप एक मार्क बना लीजेगा, और इसे, इस लाई में इस तरह से लेके, पिछे वाली साइड छोड़ देना, और यह सलाई आप, आप यहां से बुनते हुए, आगे हमारे 20 फंदे रहने तक, पूरी सलाई उल्टी बना लेना, ये मार्क लगाने का फाइदा क्या है, फ्रेंड्स, हम सोर्ट टोज करेंगे इसमें, तो सोर्ट टोज करते हम बुल्टा आएंगे, तो ये 20 फंदे हमने, जब वापस आएंगे, ये 20 फंदे छोड़ करके, तो ये हमने बनाने नहीं है, दोबारा नहीं किनने पड़ते हैं, ये हमारा मार्क हमें या फहचान के लिए है, देखे फ्रेंड्स, अब ये हमारे इधन 20 फंदे रह गई हैं, अब हमने क्या करना, यहीं से हम इस तरह से मुड़ेंगे, और देखे धागा हमारा इस साइड ह तो इन 20 में से एक फंदा पहले बिना बुनाया इस सलाई में लेंगे और ये धागा अपनी तरफ ऐसे कर लेंगे और इस बिना बुनाय फंदे को वापस इसी सलाई में लेंगे और आगे के फंदे हम इस तरह से उल्टे बुनते हुए जाएंगे तीसरी सलाई है हमारी यहां तक यह जो हमने मारक लगाया हुआ है यहां तक हम यह सारे उल्टे बनाएंगे इस तरह से आप अपनी सलाई को उल्टा बना करके कंप्लीट कर लेना यह देखे फ्रेंड्स यह हमारा लास्ट का फंदा है हमने बनाया अब यह हमारा मारक आ गया है यहां पर बीज में अब हम क्या करेंगे इस मारक को यहां से हटा देंगे इस तरह से एक फंदा इस बीज में से बिना बनाये इस सलाई में हमने लेना लेकिन उससे पहले हम ट्रं करेंगे इस तरह से यहीं से मुड़ जाना है यह वाला बिना बुनाया स्फंदा इस स्लाई में ऐसे लीजेगा और यह जो धागा है इसके यहां से आगे कर लीजेगा इससे वापस इस स्लाई में लीजेगा और अब हम यहां से इस सलाई को उल्टा बुनते हुए पूरा अपना यहां तक कम्प्लेट करेंगे यह सलाई हमारी यहां तक बनके कम्प्लेट हो गई है अब आज यह इसकी उल्टी साइड पर अब उल्टी साइड की हमने सलाई फिर से पूरी उल्टी बना करके इसमें पूरी करनी है धागा अपनी तरफ करेंगे और इसको इस तरह से उल्टा बनाते हुए ये सलाई कम्प्लीट करेंगे देखें friends हमारी उल्टी slice में उल्टी बना करके हमने complete कर ली है एक बार अब यहां ध्यान दीजे देखें अगर हम यहां वाले पार्ट पे देखें इतने में तो हमारी 3 सलाई हुई है लेकिन अगर बीच वाले पार्ट में जो हमने short रोज की हैं तो वहां हमारी 5 सलाई हो चुकी है अब हम क्या करेंगे इसमें 3 या 4 सलाई जितनी आपने जो है इसकी ये पट्टी चोड़ी बनानी हो गले की उतनी आप सलाईया बना लेना 6 सलाई से बनाईए 7 से बनाईए या 8 प्लाश्ट होती है 8 नहीं तो फिर ज़्यादा चोड़ी हो जाती है तो मैं अब इसको पूरा करके तब आपको दिखाऊंगे देखे फ्रेंट्स अगर हम अपने इस वाले पार्ट के हिसाब से देखें जो हमने ये 20 फंदे हमारे यहाँ पर छोड़े थे तो हमारी ये 5 सलाई बन चुकी है अगर हम बीच वाले के हिसाब से देखे तो हमारी 7 सलाई बन चुके है हमने यहाँ पर इसलिए शोर्ट रोज करते हैं देखे फ्रेंड्स इन फंदों को जब आप बाइंड ओफ करो नेक वाले गले के ना तो इनको आपने ज़्यादा टाइट बंद करना है और ना ही बिल्कुल लूज करना है देखे इस तरह से नॉर्मल हाथ से आपने बंद करना है लगभग जो है ये फंदा आपका इतना धिला रहे जो आपने दो का एक किया फिर वापस इसको इसलाई में जब डालोगे तो इतना धिला ही आपका ये रहे इतना और फिर आप दो का एक करना तो आपकी जो यहाँ पर बच्चे की नेक ये बनेगी राउंड में ये बहुत स्मूद बनेगी एकदम देखिए इस तरह से ये चुभेगी नहीं इस तरह से सारे फंदे बंद करके और हम अपने इस उनके गोले को इसके से फंदे के बीच में से इस तरह से निकाल देंगे इसको और थोड़ा टाइट करेंगे इसको बिलकुल एकदम से पक्का काम करेंगे और उसके बाद एक बार निकालने के बाद फिर से हम इस तरह से स्लाइट डालेंगे और ये फंदा बनाके एक दो बार हम इसको ऐसे ही करेंगे तो यहाँ से हमारा ये पक्का हो जाएगा बिलकु आइसे बनाईएगा और इस वाली उनको इसके बीच में से ले करके ऐसे निकाल दीज़ेगा और यहां पर बिल्कुल टाइट खीच दीज़ेगा और इस उनको आप बिल्कुल इसके मिला के काट सकती है ताकि यह सफाई से नजर आए देखे इसको बिल्कुल ऐसे कार देगे अब ये हमारा जो है गला बनके रेडी हो गया है ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ अब इस तरह से हमारा ये बच्चे का राउंड नेक हो गया है फ्रेंड्स इस तरह से अब हमने क्या करना है इसमें यहाँ पर बटन लगाएंगे और बाजू कैसे बनानी है आब इसकी बाजू पर आजिए बटन मैं आपको बाद में लगा कर केस में दिखाऊंगी बाजू मैंने इसकी ये बाजू रेडी की हुई है, कैसे बनेगी आप ध्यान दीजेगा, बच्चे की बाजू बनाने के लिए यहां से आप फंदे, वूल के हिसाब से मोटी या पतली उससाब से देख लिजेगा, थोड़े लूज रखना, फंदे डिजायर नग रखना, डिजायर फंदे से बाजू सोफ्ट बनती है नीचे से, यहां पर मैंने 35 फंदे लिए हुए हैं, क्योंकि छोटे बच्चे को पहनाने में आराम से आए, इसलिए लूज बनाईएगा नीचे से, 35 फंदे बना करके जितना बॉडर आपने यहां बनाया है, इसका उतना ही बॉडर आप उसी तरह का यहां पर बना लेजएगा, फिर आप एक फंदा जो है, यह बॉडर बनाने के बाद दो या तीन सलिएगा ऐसे ही, फिर एक फंदा इधर से बढ़ाईगा और एक इधर से, हर चोती सिलाई पर एक फंदा बढ़ाते हुए अप जाईएगा जितनी आपने बाजू की चोड़ाई रखनी है उसी साब से रखिएगा मैं आपको नाप के दिखा देती हूँ मैंने इसकी चोड़ाई कितनी की है 55 फंदे मैंने इसमें टोटल बढ़ाई हुए है पैंटीस यहां रखे थे टैनिस साइड से बढ़े है और टैनिस साइड से बढ़े है जहां से मैंने मुड़्े की कटाई कुई है वहां से देखिए साड़े आठ हिंच चोड़ाई बनी है इसकी 55 फंदे में टोटल लंबाई इस बाजू की देखेगा फ्रेंड्स साड़े नो इंच है ये जो है छे मिने से एक साल के बच्ची को ये बाजू आराम से आ जाती है इसमें कटाई कैसे करनी है देखे फ्रेंड्स इसकी जो है यहां से नाप लिजेगा और यहां तक पोने आठ इंच लंबा देती हूं कैसे करनी है देखिए कटाई जब आपकी बाजू की लैंध पूरी हो जाए आपने बाजू की इतनी रखनी साड़े साथ या पोने आठ इंच लंबी आपकी बाजू हो जाए वहां तक इसमें 55-56 जितने फंदे आपने चोडाई में रखने हो उतने आप रख ले हमने मुढ़े के इसमें बाजू की घटाई ऐसे ही करनी है देखिए हम दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे फंदे को वापस स्लाई में डालेंगे फिर से दो फंदे का एक करेंगे फिर वापस फंदे को डालेंगे और दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे इस तरह से देख से हमारे तीन तीन फंदे बाइंड ओफ हो गए हैं अब हम यहां से दो फंदे बाइंड ओफ करेंगे ऐसे ही करेंगे देखिए दो फंदे का हम एक करेंगे इस तरह से दो फंदे हम एक साथ लेंगे और दो का एक बना देंगे इसे वापस सलाई में डालेंगे और दो फंदे क एक कर देंगे, अब अपनी जो हमारी इसलाई है, इसे हम बुनते हुए जाएंगे, जैसे भी हमारी डिजैन के हिसाब से होगी, और जब हम सीधी साइड से आएंगे, तो दो फंदे इधर से बाइंड ओफ करेंगे, दोनों तरफ से हमारी दो दो फंदे की घटाई और हो गई है, अब हमारी तीसरी बार घटाई होएगे, तीसरी बार हम क्या करेंगे, अब फिर से यहाँ पर दो फंदे बाइंड ओफ करेंगे, इस तरह से दो फंदे का एक करेंगे, इसे वापस स्लाई में लेंगे, और दो का एक करके, अपनी उल्टी स्लाई बनाएंगे, सीधी आएंगे तो फिर से यहां पर दो फंदे हम बाइंड ओफ करेंगे देखी फ्रेंड्स हमारे तीन बार हमने यहां से घटाए तीन यहां से घटाए फिर दो इदर से दो इदर से फिर दो इदर से दो इदर से तीन बार हमारे फंदे बाइंड ओफ हो चुके हैं अब हम सबसे पहले अपना ये वाला जिसकी हमने मुड़े की ये लैंथ है इसकी चोड़ाई हमने नापनी है इस तरह से देखिएगा कितनी हमने उसी इसाब से आगे की हम कटाई करेंगे ऐसे नापेंगे इसको इस तरह से लेंगे ऐसे और फिर इसको हम इस तरह से देखिएगे अब हमारी सिर्फ इतनी कटाई रहेगे अगर हमारी इतनी रह जाती ज्यादा रह जाती है तो हम क्या करेंगे एक बार फिर से हम दो फंदे इधर से bind off करेंगे, दो उधर से करेंगे लेकिन अगर हम इस नाप के देखते हैं और अगर हमारी इतनी रह जाती है तो हम क्या करेंगे, एक फंदा इधर से bind off करेंगे अब और एक इधर से करेंगे, bind off ऐसे ही करना है, दो फंदे का हम एक करेंगे और आगे हम अपनी सलाई बुनते हुए चले जाएंगे, फिर उदर से ऐसे ही करेंगे, देखे फ्रेंट्स हमारी एक एक फंदे की घटाई दोनों तरफ से हो चुकी है, अब हम एक बार फिर से इस बाजू को जो है इसमें नाप लेते हैं नाप हमने देखिए ऐसे ही करना है, यहां से नापेंगे और इस तरह से इसको हम ऐसे लेकर जाएंगे, ऐसे ऐसे और यह देखिएगा, अब हमारी बाजू की बिल्कुल पूरी हो चुकी है, इसमें हमने घटाई कितनी की एक बार फिर से देख लिजेगा, तीन, तीन, दो, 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 एक, एक, अब हमारे जितने फंदे बचे हैं, इन्हें हम बाइंड ओफ करेंगे, देखे फ्रेंट्स, इस तरह से हमारी ये जैकेट बनके रेडी हो चुकी है, मैंने आपको स्टेप पाई स्टेप पताया है, अब इसमें हमारी सिलाई बाकी रहेगी है, बाक आपको उस वीडियो में मिल जाएगा, आप मेरे चैलन से देख सकते हैं, तो अब मैं आपको इसको सील के बटन लगा के तब दिखाऊंगी, सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ, सबसे पहले कौन से पार्ट आप जोड़ेंगे, इस तरह से आप इसको पहले उल्ट जोड़ेंगे, उसके बाद हम फिर इधर वाला पार्ट जोड़ेंगे, हम ये दोनों पार्ट जोड़ेंगे, फिर हम अपनी बाजू लेंगे, बाजू की हम सीधी साइड से ही मेट्र सिलाई करेंगे, यहां से लेकर और यहां तक इसकी सिलाई करके इसको भी छोड़ और बाद में ये पूरी स्वेटर सीलने के बाद हम इसमें बाजू जोडेंगे और बाजू हमने कैसे जोडनी होती है ओभी मेरी वीडियो मिल जाएगा तो पूरी स्वेटर आपको सील के इसमें बटन लगा के एक पर फिर आपको दिखाऊंगे देखे फ्रेंड्स बटन लगके सिलके और ये बेबी कारडेगन कहलीजिई या बेबी जैकेट कहलीजिए तैयार हो चुका है आप अपने बच्चे के लिए इस तरह से जैकेट बनाईए क्योंकि छोटे बच्चों को इस तरह से बटन वाले जो हम कारडिगन बनाते हैं ये तो पहनाने में आसान होते हैं और सुन्दर भी बहुत ही लगते हैं देखे ब्रेंट्स इस तरह से बेबी कार्डिगन बेबी जैकेट बनाने का ये तरीका आपको पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजेगा, शेर कीजेगा, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल न भूलिएगा, थैंक यू